नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सात चरणों का चुनाव संपन्न होते ही एक जून शाम से ही लगातार EXIT POLL के आंकड़े सामने आ रहे हैं और इस समय देश की जनता EXIT POLL के आंकड़ों में उलझी हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, आज हम आ, कई एजेंसियों के सर्वे के जो आंकड़े हैं आपके सामने रखने वाले हैं। वो एजेंसियां जो अलग अलग न्यूज़ चैनल्स के लिए सर्वे करती हैं, EXIT POLL करती हैं, वो आंकड़े क्या हैं। आज ना सिर्फ उन आंकड़ों को आपके सामने रखा जाएगा बल्कि इन आंकड़ों के पीछे छुपे रहस्य को भी समझने की कोशिश करेंगे, इन आंकड़ों का विश्लेषण भी करेंगे दोस्तों, और आपको बताएंगे तमाम जो एजेंसियां हैं देश की, अलग अलग एजेंसियां, करीब करीब दस एजेंसियां जिन्होंने बड़े बड़े चैनल्स के लिए सर्वे किया है, इन लोगों ने बसपा को कितनी सीट दी है। दोस्तों, ये सवाल हमेशा खड़ा होता है। बसपा के बारे में इसलिए भी जिक्र करना ज़रूरी है क्योंकि बसपा देश की सबसे बड़ी तीसरी पार्टी है, बीजेपी कांग्रेस के बाद सबसे बड़ी तीसरी राष्ट्रीय पार्टी है। लेकिन इस चुनाव में एक बहुत बड़ी खामी देखने को मिली। इंडिया गठबंधन के भी लोगों ने बसपा को बीजेपी की बी टीम बताने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। तो दोस्तों, इस समय देश की जो जनता है EXIT POLL के आंकड़ों में उलझी हुई है। बड़ा सवाल, ये EXIT POLL तैयार कैसे किए गए हैं, इस पर भी सोचना चाहिए। और बड़ा सवाल ये भी है, क्या आप EXIT POLL पर भरोसा करते हैं? और भरोसा करते हैं तो क्यों करते हैं? दोस्तों, कमेंट ज़रूर करिएगा। दोस्तों, जो EXIT POLL मैं आपके सामने आज रखने वाला हूं वो देश के लेवल पर भी है और उत्तर प्रदेश के संदर्भ में भी है। इन एजेंसियों ने पूरे देश भर के आंकड़े भी रखे हैं और उत्तर प्रदेश के आंकड़े भी रखे गए हैं। तो सबसे पहले मैं आपके सामने देश का जो आंकड़ा है अलग अलग एजेंसियों का, वो आपके सामने दोस्तों मैं रखने की इजाज़त चाहता हूं। इजाज़त है? चलिए मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों। एजेंसी का नाम देखिए आपके स्क्रीन पर, ये देखिए एजेंसी है रिपब्लिक मैट्रिस। इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को तीन सौ तिरपन से तीन सौ अड़सठ सीटें दे दी हैं। कांग्रेस को एक सौ अठारह से एक सौ पैंतीस सीटें दी जा रही हैं। अन्य के खाते में एक सौ अठारह से एक सौ पैंतीस सीटें दी जा रही हैं। यानी रिपब्लिक के सर्वे में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है। दोस्तों, इंडिया न्यूज द डायनेमिक्स के सर्वे को देखें तो बीजेपी को तीन सौ इकहत्तर सीटें दी गई हैं, वहीं कांग्रेस पार्टी को एक सौ पच्चीस सीटें दी जा रही हैं, अन्य को सड़सठ सीटें दी जा रही हैं। यानी यहां भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है। दोस्तों, एक एजेंसी है जन की बात, इसे देखा जाए तो इसने तीन सौ बासठ से तीन सौ सीटें भारतीय जनता पार्टी को दी हैं। कांग्रेस पार्टी को 141 से 161 सीटें दी जा रही हैं। वहीं अन्य के खाते में 10 से 20 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। दोस्तों, न्यूज़ नेशन के सर्वे की बात करें तो इसने बीजेपी को 342 से 378 सीटें दे दी हैं, कांग्रेस पार्टी को एक सौ तिरपन से एक सौ उनहत्तर सीटें, जबकि अन्य के खाते में 21 से 23 सीटें दी जा रही हैं। इंडिया टीवी सीएनएक्स का सर्वे देखें तो ये तो मोदी जी का बड़ा ही दीवाना है। 371 से 401 सीटें इंडिया टीवी ने दोस्तों मोदी जी का सपना पूरा कर दिया, 400 पार कर दिया। रजत शर्मा जी के चैनल ने बीजेपी के सपने को पूरा कर दिया। अपने सर्वे में इन्होंने 400 पार का आंकड़ा रख दिया है। कांग्रेस को 109 से एक सौ उनतालीस सीटें दी जा रही हैं, जबकि अन्य के खाते में 10 से 20 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। दोस्तों, टाइम्स नाउ का सर्वे देखेंगे, बीजेपी को तीन सौ अट्ठावन सीटें जबकि कांग्रेस पार्टी को बत्तीस सीटें दी जा रही हैं। अन्य के खाते में तिरपन सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। दोस्तों, एबीपी सी वोटर का सर्वे अगर देखा जाए तो एबीपी ने भी मोदी जी को निराश नहीं किया है, इसने भी अपनी चरण वंदना दिखाई है, भक्ति दिखाई है। बीजेपी को तीन सौ तिरपन से तीन सौ तिरासी सीटें दे दिया है और कांग्रेस पार्टी को एक सौ बावन से एक सौ बयासी सीटें दे दी गई हैं और अदर के खाते में चार से ग्यारह सीटें दे दी गई हैं। तो ये देश के लेवल पर दोस्तों एजेंसियों ने सर्वे किया और इन एजेंसियों ने मोदी जी को, भारतीय जनता पार्टी को निराश होने का कोई भी मौका नहीं दिया। ऐसा लग रहा है कि सत्ताधारी पार्टी के मुख्यालय से कोई आंकड़ा दे दिया गया और इन लोगों ने बड़े प्यार से, बड़े अदब से, बिना चूं-चां किए इन्होंने आंकड़ा रख दिया और exit poll में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना दी। 400 पार इंडिया टीवी ने नारा भी साकार कर दिया है। दोस्तों, इन सर्वेज में देखें तो इंडिया टीवी सबसे बड़ा भक्त निकला, उसने तो बीजेपी के 400 पार के नारे को भी पूरा कर दिया है। तो दोस्तों, देश के संदर्भ में एजेंसियों के सर्वे देखने के बाद अब हम उत्तर प्रदेश का जिक्र करने वाले हैं और उत्तर प्रदेश के संदर्भ में इन एजेंसियों ने कितनी कितनी सीटें पार्टी को दी हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का जिक्र इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि यहीं से ही दिल्ली का रास्ता जाता है। यूपी फतेह तो दिल्ली पर कब्जा, मैं बार बार ये लाइन बोलता हूं। दोस्तों, आपको बता दें कि ये जो चुनाव हुआ है इसमें भारतीय जनता पार्टी ने पचहत्तर सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे थे। वहीं पर अपना दल ने दो सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे थे। सुभाषपा ने दोस्तों एक सीट पर अपने प्रत्याशी उतारे थे। वहीं निषाद पार्टी ने एक सीट पर, लेकिन निषाद पार्टी का जो उम्मीदवार था बीजेपी के सिंबल पर चुनाव लड़ा था, इन्हें तो सीट भी नहीं दी गई थी। वहीं आरएलडी ने दो सीटों पर दोस्तों चुनाव लड़ा था। तो दोस्तों ये तो हुई एनडीए की बात। एनडीए में ये सारी पार्टियां शामिल हैं जिसका मैंने जिक्र किया। अब बात करते हैं विपक्षी दलों की। समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में बासठ लोकसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे, जबकि कांग्रेस पार्टी ने सत्रह सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे। टीएमसी ने एक सीट पर अपने प्रत्याशी उतारे। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने सबसे ज़्यादा यानी अस्सी सीटों पर उत्तर प्रदेश की सभी सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं। वहीं दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी एएसपी ने एक सीट पर चुनाव लड़ा है। चंद्रशेखर ने खुद नगीना सीट पर चुनाव लड़ा है। वहीं स्वामी प्रसाद मौर्य की पार्टी ने भी अपने प्रत्याशी उतारे हैं, तीन से चार सीटों पर अपने प्रत्याशी उन्होंने उतारे हैं। तो चलिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में किसे कितनी सीटें EXIT POLL दे रहा है, जिनसे कितनी सीटें दे रही हैं, आपको दिखाते हैं हम। इंडिया न्यूज डायनेमिक्स ने एनडीए को उनहत्तर सीटें दी हैं, इंडिया को ग्यारह सीटें दी हैं, जबकि बीएसपी को शून्य सीटें दी गई हैं। जन की बात को देखें तो जन की बात ने एनडीए को अड़सठ से चौहत्तर सीटें दी हैं, इंडिया को बारह से छह सीटें दी हैं। दोस्तों न्यूज़ नेशन के सर्वे को देखें तो इसने एनडीए को सड़सठ सीटें और इंडिया गठबंधन को दस सीटें दिया है। रिपब्लिक भारत को देखा जाए तो रिपब्लिक भारत ने उनहत्तर से चौहत्तर सीटें सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को दी हैं, जबकि इंडिया के खाते में छः से ग्यारह सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। दोस्तों रिपब्लिक टीवी पी मार्क को देखें तो इसने एनडीए को उनहत्तर सीटें और इंडिया को ग्यारह सीटें दी हैं। वहीं दोस्तों चाणक्य को देखें, जो न्यूज़ 24 चाणक्य है, उसने क्या किया है, उत्तर प्रदेश में एनडीए को अड़सठ सीटें और इंडिया को बारह सीटें, अदर के खाते में जीरो। दोस्तों इन सारे एजेंसियों ने जो अलग-अलग सर्वे जिन्होंने किया है, बीएसपी को हर जगह शून्य दिखाया गया है। तमाम एजेंसियों की माने तो 2024 के लोकसभा के चुनाव में बसपा शून्य सीटें जीत रही है। दोस्तों अब इनके आंकड़ों को जरा गौर से देखिए, जितने भी एजेंसी हैं देखिए उनहत्तर, अड़सठ, सड़सठ, उनहत्तर, उनहत्तर, यही सीटें दी गई हैं भारतीय जनता पार्टी को। दोस्तों आंकड़े देखकर ऐसे लग रहा है जैसे सत्ताधारी पार्टी ने इन्हें आंकड़े पकड़ा दिए हैं और इन्होंने उसी तरीके से पेश कर दिया है और बीएसपी को शून्य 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 दिखा दिया गया है। दोस्तों ऐसा नहीं है कि पहली बार बसपा को शून्य बताया जा रहा है, तमाम लोग मेरे चैनल पर आकर भी यही कमेंट करते हैं कि बसपा शून्य सीटें। सबसे ज़्यादा खुशी मुझे लगता है कि इन लोगों को यही सुनने में लगता है कि भैया बसपा शून्य सीट लेकर आएगी।
अब मुझे समझ में नहीं आता है कि बसपा के प्रति इतनी नफरत लोगों के दिल में क्यों है। दोस्तों, इन एजेंसियों के सर्वे के आंकड़े देखकर ऐसे लगता है जैसे इन लोगों ने कॉपी पेस्ट कर दिया है। एक के पास पहुंचा, सबने कॉपी पेस्ट कर दिया है। और इनके आंकड़ों को देखकर कुछ सवाल उठ रहे हैं। बड़ा सवाल यह है कि इनके सर्वे का सैंपल क्या था, इन लोगों ने किस आधार पर यह सर्वे तैयार किया है, कितने लोगों से पूछे गए हैं सवाल, वो सवाल किस तरीके के थे। बहुत सारे दोस्तों सवाल खड़े हो गए हैं, लेकिन इन लोगों ने सर्वे तैयार करने की प्रक्रिया पर कोई बात नहीं की है, सीधे सीधे आंकड़ा रख दिया गया है। अब सर्वे वैज्ञानिक पद्धति से तैयार किया गया है, मेहनत से तैयार किया गया है या स्टूडियो में तैयार किया गया है, ग्राउंड पर कितने लोगों से बात की गई है, दोस्तों बहुत सारे सवालात खड़े हो रहे हैं। तो दोस्तों ये है exit poll के नतीजे। मैं फिर कह रहा हूं, असली नतीजे आपको 4 जून को देखने को मिलेंगे और जब वो नतीजा आएगा तो एक ही आंकड़ा सबके सामने होगा। यहां इन सर्वेज के एजेंसियों की तरह अलग-अलग आंकड़े नहीं, एक ही आंकड़ा आएगा। तो दोस्तों सर्वे के आंकड़ों में उलझने से बेहतर है अपने लक्ष्य पर फोकस करिए, ईवीएम की हिफाजत करिए, स्ट्रांग रूम की सुरक्षा करिए, क्योंकि ये जो आंकड़े हैं सिर्फ और सिर्फ ध्यान भटकाने की कोशिश हैं। असली जो नतीजे हैं वो 4 जून को आएंगे। बहरहाल दोस्तों, गोदी मीडिया के जो सर्वे हैं, जो ओपिनियन पोल हैं या फिर exit poll हैं, इनको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? बसपा को इन लोगों ने 0 सीटें दी हैं, क्या आप मानते हैं कि बसपा इतनी कमज़ोर हो गई है? अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।